सीरियल Ghum hai kisi ke pyar mein टीआरपी को हमेशा टॉप करता है, अनुपमा को ये तगड़ी टक्कर देता है। इस सीरियल के अंदर हमें storyline में ishaan, Savi और reeva का ट्रायंगल देखने को मिलता है, वो भी शानदार ट्विस्ट एंड टर्न के साथ में। Savi को पता लग गया है कि वो ishaan से प्यार करती है, लेकिन ishaan को अभी तक अपनी फीलिंग्स पता नहीं लगी है। और वहीं दोस्तों आपको बता दें, ये शो और भी इंटरेस्टिंग storyline की तरफ जा रहा है, जहां पर reeva पूरी कोशिश करेगी ishaan को वापस पाने की और Savi को उसकी लाइफ से बाहर निकाल देने की। इस शो को और भी इंटरेस्टिंग कर देने के लिए हाल ही में शो के अंदर आयुष आनंद की एंट्री हुई है, जो कि शो के अंदर Chinmay के नाम से आपको नज़र आ रहे होंगे। वहीं आपको बता दें, Chinmay जो कि ishaan के बड़े भाई और अक्का साहेब के बेटे बनकर शो के अंदर आए हैं और ishaan उनकी बहुत ज़्यादा इज्जत करता है और उनके इंतज़ार कर रहा था काफ़ी समय से। और ये दोस्तों आपको बता दें, कहा गया था कि जो Chinmay का कैरेक्टर है शो के अंदर नेगेटिव होने वाला है, लेकिन अभी तक शो को देखते हुए ऐसा कुछ इम्पैक्ट दिखाई नहीं दिया है। वहीं आपको बता दें कि आयुष आनंद ने यानी कि Chinmay ने शो में आने के लिए कहा कि वो काफ़ी एक्साइटेड है शो में आने के लिए और उनकी एंट्री से जो भोसले ख़ानदान है उसमें एक हवा बन जाएगा, उसमें बहुत ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न्स आने वाले हैं। वहीं दोस्तों आपको बता दें, उन्होंने अपनी कैरेक्टर के बारे में कहते हुए बताया कि ये जो उनका कैरेक्टर है बहुत सारी लेयर्स के साथ में आने वाला है और उनकी एंट्री से शो और भी ज़्यादा एंटरटेनिंग हो जाएगा। वहीं रिपोर्ट्स की माने तो शो के अंदर एक और एंट्री होने वाली है और ये एंट्री होगी अंकुश जोशी की, जो कि सीरियल के अंदर Munna का कैरेक्टर प्ले करते हुए नजर आएंगे। हालांकि Munna कौन होगा, क्या होगा, इसकी इन्फॉर्मेशन अभी तक सामने नहीं आई है, लेकिन ये क्लियर है कि वो शो के अंदर विलन बनेंगे और Savi और ishaan के बीच में हर कोशिश वो करेंगे जिससे कि ये दोनों अलग हो जाएं। तो आपको ये शो इस वक्त कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब करें चैनल देखो देखो।